मैं आपको बता दूँ कि ये खड़गपूर का सबसे बड़ा बॉक्स का फेक्टरी है ये नागेस जी का नागेस साउंड सिस्टेम यहाँ पे सभी तरह का बॉक्स का काम होता है रिपियरिंग होता है नया मॉडल मिलता है अगर आपको यहाँ पे आके पार्चेस करना है तो आप डेस्क्रिप्शन बॉक्स पे कॉंटक नमबर देख सकते हो तो हेलो दोस्तों वेलकम बैक इन साउंड अंटेक आज हम जा रहे हैं कुछ बॉक्स का ओर्डर प्लेस करने के लिए खड़गपूर तो आप चलेंगे हमारे साथ और देखेंगे फैक्टरी टूर कैसा रहत प्लेसे छड़गपःबियक टो तेर देखेंगे हमारे से हमारर तो आप बहिए, वडिए आप बारार बारे साथ ग्रण橋 सावदन लिए आप hai हमारे सेरी Ęजाप प्लेसितुम्टदा में प्लेस्क थाग्वारे साथ-श्यापणानि पर्ण झाल झाल तो जी हाँ दोस्तो हम आए हैं खड़कपूर का गेट बाजार में जो हमारा वेस्ट बेंगोल का एक बहुत ही फेमास बॉक्स फेक्ट्री है नागेस जी का नागेस जी की शॉप पे हम आए हैं आप यहाँ पे उनका एड्रेस देख सकते हैं आपको अगर कोई और प्लेस करन हो तो आप यहाँ स्क्रीन पे दिया हुआ फोन नंबर पे कांटक्ट कर सकते हो मैं डेस्क्रीप्शन बॉक्स पे उनका डीटेल्स और एड्रेस दे दूंगा फिलाल आप दुकान का थोड़ा ओभर विव देख लेते हैं यहाँ पे आपको मैं स्टॉक दिखाता हूँ बहुत ही बढ़िया स्टॉक होती है इनके पास बहुत ही लाजबाब केबिनेट बनाते हैं अब देख सकते हैं केबिनेट का वाज चल रहा है फीनिसिंग कैसा है यह आप देख सकते हैं यह जेबील मॉडल में एक्चुली 6-15 इंच का एक केबिनेट बना हुआ है जो हम दे पूर का सबसे बड़ा बॉक्स का फैक्टरी है यह नागेस जी का नागेस साउंड सिस्टम यहां पे सभी तरह का बॉक्स का काम होता है रिप्यारिंग होता है नया मॉडल मिलता है अगर आपको यहां पे आके पार्चेस करना है तो आप डेस्क्रिप्शन बॉक्स पे कॉं हर एक फिनिसिंग का खयाल रखा हुआ है और जो प्लाई यूज किये हुए है यह वो प्लाई का क्वालिटी भी बहुत अच्छा आते हैं यह फिनिसिंग और यह बगल में ही है जेबील मॉडल में छैपंद्रा का एक कैबिनेट तो दोस्तों एक इंटरेस्टिंग बात मैं आप लोगों के साथ सेयर कर दूँ कि यहां पर अगर आप किसी भी जेबील और आर्सी एप मॉडल का आप और प्लेस करते हैं तो हर तरह की जो नहीं जाली आती है मार्केट पे इनके पास एवेलेबल होती है यह देखिए यह अब इनकी प्लाई की क्वालिटी से नाप सकते हैं कि यह कितने अच्छे काम करते हैं यह देखिए दोस्तों यह गुटका की मॉडल कोई JBL मॉडल में स्क्वायर मॉडल रेडी हो रहा है इनका आप जो काम है अंदर का वो देख लीजिए यह अच्छे से जो उडन का वार्क है वो अच्छे से किया गया है अभी बहुत काम बाकी है दोस्तों यह अभी जब फी झाल झाल झाल